मनोज तिवारी इसी क्षेत्र के सांसद है, देख लीजिए रोड कैसी पूरी गंदगी है। मनोज तिवारी पूरी गंदगी मचा के रखे, रोड तक नहीं बनी है। छोड़ी दीजिए, भारतीय जनता पार्टी की सरकार में रोजगार एक सपना है और वो सपना ऐसा सपना कि जो कभी पूरा नहीं होने वाला।
मनोज तिवारी जी जो है भाजपा से सांसद, दो बार सांसद रहे यहाँ से, एक भी विकास का काम नहीं किया। जनता के बीच जीतने के बाद एक बार भी वापस नहीं आए। तो इस बार जनता समझ चुकी है, दिल्ली की जनता पढ़ी लिखी जनता है। कन्हैया कुमार जी जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय से अध्यक्ष रहे हैं और पीएचडी कर रहे हैं, तो पढ़े लिखे लोगों को पसंद करती है दिल्ली की जनता और समझ चुकी है उनके जुमलेबाज जुमलेबाजी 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 के सिवा मनोज तिवारी और भाजपा कुछ नहीं है।
लेकिन जो है ये पढ़े लिखे जो है कैंडिडेट हैं डॉक्टर कन्हैया कुमार, एक अनपढ़ को, एक जो है नाचने गाने वाले को यहाँ जो है 10 साल जनता ने दिए मनोज तिवारी को, कोई विकास नहीं किया, कभी जनता के बीच नहीं आए वो, तो इसलिए अब दूर दूर तक जनता सब समझ चुकी है, जाग चुकी है कि ये झूठों की पार्टी है, भारतीय जुमला पार्टी है।
का जो क्षेत्र का सांसद है वो घबरा गया, बौखला गया है, क्योंकि जनता उसे क्षेत्र में घुसने नहीं दे रही है, न सभाएं कर रही है, न उसे मतलब क्षेत्र में पदयात्रा करने दे रही है, उसको हर जगह से लताड़।
वो तो उनका काम ही फेंकने का है। वो तो 400
कहना है कि वो पेट्रोल 400 बार लाएंगे इस बार, ये कहना है उनका।
मोदी जी के 400 पार के नारे की हवा निकल चुकी है, जनता जान चुकी है, जनता ने उनके नारे की हवा निकाल दी। पहले 400 पार कहते थे और अब अमित शाह जी अभी तेलंगाना में अपनी रैली में कह रहे थे कि अगर हमारी सरकार नहीं, अब अगर मगर पे आ गए वो, इसलिए जनता जान चुकी है।
कांग्रेस पार्टी का कार्यकर्ता और नेता डरने वाला नहीं है। इसी तरह कन्हैया कुमार क्षेत्र में लोगों की आवाज उठाएंगे। महंगाई, बेरोजगारी, भ्रष्टाचार से तंग है, लोगों ने परेशान कर रखा है, तो इसके खिलाफ लगातार आवाज उठ। आपको बता रहा हूँ, मनोज तिवारी की जमानत जब्त होने वाली है और यही बौखलाहट है कि आनन फानन में गुंडों को भेजा जा रहा है।
आप तमाम दर्शकों का स्वागत है। इस वक्त मेरी मौजूदगी है उत्तर पूर्वी दिल्ली में और यहाँ से कन्हैया कुमार जो है रोड शो कर रहे हैं।
इस बार कन्हैया कुमार जी जीत रहे हैं चुनाव पूर्ण बहुमत से। कल देखे आप कितना
बिहार से आए हैं, बिहार के यहाँ के लिए तो नया चेहरा माना जा रहा है, बताया जा रहा है।
यहीं से पढ़ रहे थे, 2010 से पढ़ रहे हैं वो, यहीं के पूर्वांचल में ही रह रहे थे। ऐसा कुछ फालतू बात फैलाई जा रही है, मारपीट किया जा रहा है, इससे नहीं समझ में आ रहा है क्या चुनाव का रिजल्ट ऑलरेडी हार चुके हैं बीजेपी वाले।
क्या नाम है आपका?
मैं सचिन रजक।
क्या लगता है इस बार?
इस बार सब युवा छात्र नेता और सिर्फ बेरोजगार की लड़ाई है। जो हमने दो बार देखा, 10 साल का देखा है। आज हम लोग जो कर्ज लेके पढ़ाई करे वो कर्जों को भी नहीं चुका पा रहे। सिर्फ मैं मध्य प्रदेश से सिर्फ एक छात्र जिनने सिर्फ हमेशा छात्रों की लड़ाई लड़ी है और छात्रों की बुलंद आवाज किया है और छात्रों को न्याय दिलाया है।
बिल्कुल कन्हैया जी का बोलबाला है और इस बार कन्हैया जी को कोई रोक नहीं सक रहा है।
मोदी जी तो कह रहे हैं कि हम 400 पार इस बार लाएंगे।
मोदी जी तो क्या, मनोज जी को मुख्यमंत्री भी बना रहे थे, लेकिन केजरीवाल ना बने, बने ना केजरीवाल। ये तो आप बाखूबी सारा बात हो जाए।
10 साल में, 10 साल यहाँ की जनता जो बनाई है मनोज तिवारी जी को, 10 साल यहाँ पे रहे, कितना विकास?
मेरे साथी ने अभी कहा ना, बस गाना नचाना हुआ, उससे ज्यादा कुछ हुआ नहीं है। 110% कन्हैया जी बहुत भारी मतों वोट से यहाँ से विजय हो रहे हैं। इसलिए हो रहे हैं कि एक उम्मीद है, युवा चेहरा है और लोग जानते हैं कन्हैया जी को। छात्र छात्र नेता से अभी सांसद का सफर है उनका, और बिल्कुल इस बार जो है वो सांसद का तय यहाँ से करेंगे, नो डाउट, इसमें कोई शक नहीं।
सारे लोग, हम लोगों से बात करने का प्रयास करेंगे कि इस बार क्या रहेगा। जी जी, क्या नाम है आपका?
मेरा नाम मोनिस है।
क्या रहा है इस बार?
इस बार कन्हैया जी संसद जाएंगे और कांग्रेस पार्टी के पूर्ण बहुमत से भारत में सरकार बनेगी।
हालांकि मोदी जी कह रहे हैं कि 400 पार का नारा,
वो सच, वो पेट्रोल डीजल 400 पार जाएगा, इसकी बात कर रहे हैं।
चलिए और भी लोग, हम उनसे भी बात कर लेते हैं।
इस बार दिल्ली में सातों सीटें इंडिया गठबंधन जीतने जा रहा है।
हालांकि मोदी जी तो दावा कर रहे हैं कि हम 400 पार लाएंगे इस बार।
मोदी जी तो वो तो उनका काम ही फेंकने का है।
कुछ भी कह सकते
वो तो 400
कहना है कि वो पेट्रोल 400 बार लाएंगे इस बार, ये कहना है उनका।
क्या लगता है
यही लग रहा है पेट्रोल डीजल 400 पार है, और जितना झूठ बुलवा लो मोदी जी से अच्छा झूठ तो कोई नहीं बोल सकता। देश की पूरी जनता और युवा जानते हैं। हिंदू मुस्लिम करके देश का उद्धार नहीं हो सकता, काम करना पड़ेगा जमीन पर।
हालांकि बहुत सारे काम किए मोदी जी, बता रहे हैं।
मनोज तिवारी इसी क्षेत्र के सांसद है, देख लीजिए रोड कैसी पूरी गंदगी है। मनोज तिवारी पूरी गंदगी मचा के रखे, रोड तक नहीं बनी है। छोड़ी दीजिए, भारतीय जनता पार्टी की सरकार में रोजगार एक सपना है, और वो सपना ऐसा सपना कि जो कभी पूरा नहीं होने वाला।
क्या लगता है इस बार?
क्या लगता है मुझे? ये कुछ नहीं लगता, मुझे ये लगता है कि यहाँ तो कांग्रेस है।
मनोज तिवारी जी,
उनकी जमानत जब्त कर देंगे। अब क्या आम आदमी पार्टी चुनाव लड़ रहा है इस बात को।
ऐसा क्यों कह रहे हैं? हालांकि वो तो बता रहे हैं
आम आदमी बेरोजगार में चूतिया है, झूठ बोलता है, पागल है वो। भांग भी गया, भांग बिहार से भांग।
क्या लगता है 10 साल यहाँ पे मनोज तिवारी जी रहे आपके क्षेत्र में?
कहाँ है मनोज तिवारी? मनोज तिवारी तो गए,
कुछ नहीं काम करा।
मनोज
तिवारी माहौल तो यहाँ दिख रहा है, चारों तरफ लोग ही लोग।
नाच गाने काम करे, नाच गाने कब जो है
के पापा ही चारों तरफ कन्हैया की जीत का ऐलान कर चुका है।
क्या कहते हैं और भी लोग जी रहने वाले हैं?
दिल्ली के रहने वाले हैं।
क्या लगता है पिछले 10 साल से यहाँ सांसद रहे,
बदलाव की जरूरत है। हाँ, बदलाव की जरूरत है, बदलाव होने वाला है। 10 साल से जनता यहाँ परेशान है, बेसिक मुद्दे पर कोई कार्य नहीं हुआ है।
क्या लगता है
कुछ नहीं करवाया।
इस बार कन्हैया कुमार जी भारी मतों से जीतेंगे। मनोज तिवारी जी जो है भाजपा से सांसद, 2 बार सांसद रहे यहाँ से, एक भी विकास का काम नहीं किया। जनता के बीच जीतने के बाद एक बार भी वापस नहीं आए। तो इस बार जनता समझ चुकी है, दिल्ली की जनता पढ़ी लिखी जनता है। कन्हैया कुमार जी जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय से अध्यक्ष रहे हैं और PhD कर रहे हैं, तो पढ़े लिखे लोगों को पसंद करती है दिल्ली की जनता और समझ चुकी है उनके जुमलेबाजी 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 के सिवा मनोज तिवारी और भाजपा कुछ नहीं है। और इस बार
कह रही कि बहुत सारे रोजगार दिए,
कोई रोजगार नहीं दिया है, केवल बात की हिंदू मुस्लिम की, मस्जिद मंदिर मस्जिद की, उसके अलावा उनके पास कोई बात नहीं है। और इस बार भाजपा सरकार केंद्र से जा रही है और इंडिया गठबंधन की सरकार बन रही है।
और भी लोग हम उनसे भी बात करेंगे। लगता है इस बार क्या लग रहा है?
ये तो निर्धारित है, कन्हैया कुमार भारी बहुमतों से चुनाव जीत रहे हैं, कम से कम 4-5 लाख वोटों से हम चुनाव जीत रहे हैं। जिन मुद्दों पे हम चल रहे हैं वो मुद्दे बीजेपी के पास है ही नहीं। जो देश के मुद्दे हैं, जो आम जनता के मुद्दे हैं, उन पर कोई चर्चा नहीं है, उन पर कोई डिस्कशन नहीं है, कहीं कोई बात ही नहीं है। कन्हैया कुमार भारी जनता का बहुत बहुत
क्या लगता है इस बार, क्योंकि 10 साल आपके यहाँ पे सांसद रहे मनोज तिवारी का,
किराएदारी की सरकार है, जारी है और परमानेंट आ रही है कांग्रेस पार्टी।
आखिर कन्हैया कुमार के साथ इस तरह की जो घटना हुई, क्या इस पर?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी का जो क्षेत्र का सांसद है वो घबरा गया, बौखला गया है, क्योंकि जनता उसे क्षेत्र में घुसने नहीं दे रही है, न सभाएं कर रही है, न उसे मतलब क्षेत्र में पदयात्रा करने दे रही है, उसको हर जगह से लताड़ा जा रहा है। तो उनकी बौखलाहट है, ये बौखलाहट ही है जो गुंडे भेजे जा रहे हैं। तो भारतीय जनता पार्टी को साफ संदेश है कांग्रेस पार्टी का, जितने गुंडे भेजने हैं भेज लो, लेकिन कांग्रेस पार्टी का कार्यकर्ता और नेता डरने वाला नहीं है। इसी तरह कन्हैया कुमार क्षेत्र में लोगों की आवाज उठाएंगे। महंगाई, बेरोजगारी, भ्रष्टाचार से तंग है, लोगों ने परेशान कर रखा है, तो इसके खिलाफ लगातार आवाज उठती रहेगी।
हालांकि सांसद रहे हैं यहाँ पे मनोज तिवारी पिछले 10 वर्ष से, तो उनका कहना है कि यहाँ पे काम तो बहुत सारे किए।
तो बताइए ना, मैं कह रहा हूँ मनोज तिवारी जी, आप अपने 10 साल के 5 काम गिना दीजिए जो जमुना पार में उनने किए हैं, तो जनता आपको वोट दे देगी। लेकिन 5 काम तो छोड़िए, वो अपने 3 काम नहीं गिना सकती। तो क्षेत्र के जनता पूरी नाराज है और इस नाराजगी का ही कारण है कि हताशा में गुंडे भेजे जा रहे हैं। तो इन गुंडों से कांग्रेस पार्टी डरने वाली नहीं है और मजबूत होके क्षेत्र में निकलेगी और मजबूती के साथ चुनाव लड़ेगी। आपको बता रहा हूं, मनोज तिवारी की जमानत जब्त होने वाली है और यही बौखलाहट है कि आनन फानन में गुंडों को भेजा जा रहा है। तो जितने गुंडे भेजने भेज लो, कांग्रेस पार्टी डरने वाली नहीं है।
और भी लोग हैं, हम उनसे भी बात करेंगे। क्या लगता है इस बार?
भाई एक देखिए, ये कांग्रेस की तरफ से एलायंस का जो कैंडिडेट दिया है यहाँ, मैं आम आदमी पार्टी से हूँ, लेकिन जो है ये पढ़े लिखे जो है कैंडिडेट हैं डॉक्टर कन्हैया कुमार। एक अनपढ़ को, एक जो है नाचने गाने वाले को यहाँ जो है 10 साल जनता ने दिए मनोज तिवारी को, कोई विकास नहीं किया, कभी जनता के बीच नहीं आए वो, तो इसलिए अब दूर दूर तक जनता सब समझ चुकी है, जाग चुकी है कि ये झूठों की पार्टी है, भारतीय जुमला पार्टी है, और इसलिए कोई वोट नहीं करने वाला।
मोदी जी तो कह रहे हैं कि इस बार 400 पार।
मोदी जी के 400 पार के नारे की हवा निकल चुकी है, जनता जान चुकी है, जनता ने उनके नारे की हवा निकाल दी। पहले 400 पार कहते थे और अब अमित शाह जी अभी तेलंगाना में अपनी रैली में कह रहे थे कि अगर हमारी सरकार नहीं, अब अगर मगर पे आ गए वो। देखिए आज 18 महीने से मनीष सिसोदिया जी को बिना किसी गुनाह के जेल में डाल रखा है, अरविंद केजरीवाल जी को झूठे केस में जेल में डाला आबकारी नीति के तहत। जो इन्होंने गवाह बनाया था उसी गवाह से उन्होंने 58 करोड़ चंदा लिया, जो उनके खिलाफ जो है गवाह बनाया था। तो ये हर तरह देश में गठबंधन की सरकार बनने जा रही है, देश में बदलाव होने जा रहा है।
क्या लगता है इस बार देश में?
झूठों की सरकार, ज्यादा झूठ का कोई भी चीज ज्यादा दिन नहीं चलती। अब जो है गठबंधन की सरकार बनने जा रही है और लोग जो है जनता लोकतंत्र को बचाने के लिए कांग्रेस और जो है अलायंस की जो अलायंस है इंडिया गठबंधन, उसको वोट करने जा रहे हैं।
क्या लगता है?
आपको पता है कि मोदी जी लगातार आव बाव बक रहे हैं। जो पीएम जैसे व्यक्ति की, प्रधानमंत्री मोदी जैसी जिसको शख्सियत को इंडिया की जो है गोदी मीडिया लगातार चिल्लाती थी, उनको प्रदर्शित करती थी, अब इस चुनाव में उनका ढोंग जनता के सामने आ गया। अब वो इसको जो तिवारी को तो बचा ही नहीं सकते कि उन्होंने गोद लेने के लिए मोदी जी ने भी गोद लिए थे।
हालांकि 10 साल उत्तर पूर्वी की दिल्ली की जो जनता है, यहाँ पे मनोज तिवारी को क्या है?
नहीं, मनोज तिवारी की आप कैसे कह रहे हो? असेंबली आई मनोज तिवारी की नहीं आई। उनके साथ 3 एमएलए हैं, उनके साथ नहीं है। उनके जो भी 2-4 काउंसलर वो उनके साथ नहीं है। हमेशा वो इनके विरोध में रहते हैं। तिवारी तो कभी आए नहीं है एरिया में, लोग दुखी हैं, काम कहीं किया नहीं उन्होंने, गांव गोद लिया, वहाँ के गांव की गोद की चौहान पट्टी का बुरा हाल है, वहाँ की जमीन आज के टाइम पे भी बुरा हाल है, वहाँ कुछ काम नहीं हो रहा है।
क्या लगता है बदलाव होगा इस बार?
बिल्कुल 100% बदलाव होगा। कन्हैया जी के साथ में एब्सोल्यूट मेजोरिटी के साथ जनता जो है वोट दे रही है। और इनकी जो मोदी जी का, चाहे वो बागेश्वर धाम जी का प्रोग्राम करा लें, बागेश्वर धाम में भी सुना जा रहा है कहीं से विश्वसनीय सूत्रों से पता लगा।
राम मंदिर पर कितना असर पड़ेगा?
राम मंदिर देखो सुनो, राम हमारे आस्था के विषय हो सकते हैं, लेकिन राम को हम जो है मतलब घसीटे, दर बदर इधर उधर घसीटे, अपने मतलब के लिए घसीटे, और राम भी साथ नहीं देते। जैसे मोदी जी ने ठगा नहीं, आप बता दियो मैं गलत कह रहा हूँ तो
चलिए और भी लोग हैं जी, क्या करेंगे इस बार उत्तर पूर्वी की दिल्ली की जनता क्या कह रही है?
मैं कह रही है कि हम ऐसे कैंडिडेट को चुनेंगे जो हमारे बीच रहेगा, हमारे लिए काम करेगा। मैं ऐसे नौजवानों को चुनना पसंद करूंगा।
10 साल यहाँ पे मनोज तिवारी
जी बिल्कुल रहे और कहीं दिखे तक नहीं है, काम तो दूर की बात है। आम लोगों की समझ जो है, सूझबूझ जो है, वो लोग से जब हम लोग मिलते हैं तो वो बताते हैं कि अरे ये कभी आया नहीं मेरे मोहल्ले में, यहाँ नाली जो है ढक्कन टूटी है, यहाँ से नाली के गंदे पानी बह रहे हैं और यहाँ साफ सफाई ना कोई व्यवस्थाएं हैं, तो मैं ऐसे सांसद को क्यों चुनूं? जी
क्या लगता
hello check 1 2 3 hello hello.
अब की बार कन्हैया पार।
हालांकि मोदी जी तो कह रहे हैं 400 पार।
नहीं, वो सब जुमलाबाजी है, जुमले के सिवा मोदी जी को कुछ नहीं आता।
शेर आया
अब की बार कन्हैया
कर लो भाई, कर लो, कहीं कर लो, चलाना है कोई
कोई बात नहीं। क्या लगता है इस बार उत्तर दिल्ली की जनता क्या
इस बार कन्हैया कुमार, 101% कन्हैया कुमार।
की बात कर रहे हैं तो हम तो न्याय की बात कर रहे हैं। हम जनता के लिए न्याय के लिए लड़। राहुल गांधी 10,500 किलोमीटर की यात्रा करता है, भारत जोड़ो यात्रा में कन्हैया खुद 4000 किलोमीटर की यात्रा करता है। तो ये किस लिए हो रही है यात्रा? जनता के मुद्दों का चुनाव है, चुनाव को भटकाए नहीं। चाहे नरेंद्र मोदी आ जाए, अमित शाह आ जाए या मनोज तिवारी कुछ भी कर ले, चुनाव कुमार जीत रहा है।
निश्चित तौर पर लोगों की मिलीजुली प्रतिक्रिया रही है। और आपको बता दें कि मैं फिर दूसरे चौक चौराहे पर लिए चलूंगा। तब तक के लिए अपने साथी साजन को और मैं इम्तियाज को दीजिए इजाजत। नमस्कार।